और यह टॉपिक आपको फिजिक्स में भी दो या तीन क्वेश्चन की गारंटी देता है। दो चार मिनटों में ही आपके एक क्वेश्चन बनने की ऑलमोस्ट गारंटी है JEE Mains के पेपर में। अक्सर यह छूटता है और इसके चलते कोई ना कोई गलती होती है। हो सकता है इस पर भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए। हेलो स्टूडेंट्स, ALLEN के यूट्यूब चैनल ALLEN JEE में आप सभी का स्वागत है। मैं Neeraj Kumar, lecturer chemistry department, ALLEN Kota. आज हम लोग इस शॉर्ट video में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक थर्मोडायनेमिक्स की चर्चा करेंगे। जैसा कि सबको आइडिया है, थर्मोडायनेमिक्स के JEE Mains के हर पेपर में एक क्वेश्चन होते ही हैं और यह टॉपिक आपको फिजिक्स में भी दो या तीन क्वेश्चन की गारंटी देता है। थर्मोडायनेमिक्स को हम लोग बेसिकली तीन पार्ट में बांट सकते हैं। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स वाला पोर्शन, जो कि फिजिक्स में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन खूब आते हैं। Thermochemistry and second law of thermodynamics. Obvious है, Thermochemistry मेनली केमिस्ट्री का ही पोर्शन है। आज हम लोग इस video में Thermochemistry से रिलेटेड छोटे-छोटे पॉइंट्स, बेसिक टर्म्स एंड उनके JEE Mains में जो क्वेश्चन आए हैं उनको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान से सुनना है, एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेना है और दो चार मिनटों में ही आपके एक क्वेश्चन बनने की ऑलमोस्ट गारंटी है JEE Mains के पेपर में। दोस्तों, अब हम लोग video स्टार्ट करते हैं। हम लोगों का टॉपिक जैसा कि मैंने बतलाया Thermochemistry है। Thermochemistry के कुछ बेसिक टर्म्स पहले हम लोग डिफाइन कर लें, जैसे स्टैंडर्ड स्टेट एंड एक दूसरा टर्म यूज़ किया जाता है रेफरेंस स्टेट। बहुत बार कंफ्यूजन होता है कि standard state of carbon is graphite. ध्यान रखना है, एनसीईआरटी ने क्लियरली यह लिखा है कि किसी भी सब्सटेंस का स्टैंडर्ड स्टेट उसका प्योर फॉर्म होता है at the pressure of one bar and any specified temperature. Repeat कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड स्टेट किसी भी सब्सटेंस का हम डिफाइन कर सकते हैं, वह उसका प्योर फॉर्म होना चाहिए at the pressure of one bar and any specified temperature. जैसे सपोज किसी क्वेश्चन में पूछ दिया जाए कि डायमंड का स्टैंडर्ड इंथैल्पी ऑफ कंबशन बतलाएं, तो वहाँ आप रिएक्टेंट साइड में स्टैंडर्ड स्टेट में तो डायमंड ही लेंगे ना, वहाँ ग्रेफाइट लेने का तो कोई सेंस है नहीं। इसलिए स्टैंडर्ड स्टेट किसी के लिए भी डिफाइन हो सकता है। इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन में एनसीईआरटी रेफरेंस स्टेट लिखता है एलिमेंट का। रेफरेंस स्टेट किसी भी एलिमेंट का most stable aggregation of particle होता है at the pressure of one bar and 25 degree Celsius. ध्यान रखना है, स्टैंडर्ड स्टेट में एनी स्पेसिफाइड टेम्परेचर हम ले सकते हैं, any specified temperature, but reference elemental state में हमेशा 25 डिग्री सेल्सियस। प्रेशर तो दोनों में 1 बार है ही है। कुछ और भी डिफिनेशंस हम लोग ले लेते हैं। इंथैल्पी ऑफ रिएक्शन, यह तब का इंथैल्पी चेंज है जब represented mole of reactant, amount of reactant product में कंप्लीटली कन्वर्ट हो जाए एंड जितने भी कंपोनेंट्स हैं सबके सब सेम प्रेशर एंड टेम्परेचर पर होने चाहिए। यदि स्टैंडर्ड इंथैल्पी ऑफ रिएक्शन बोलना पड़ा तो सारे component 1 bar pressure and any specified temperature पर होने चाहिए। नाउ डेल्टा आर एच को हम नॉर्मली किलो जूल पर मोल या किलो कैलोरी पर मोल में रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहाँ एक मुद्दा आता है कि पर मोल किसका, तो यह पर मोल हमेशा पर मोल ऑफ रिएक्शन होता है। पर मोल ऑफ रिएक्शन का मीनिंग है बेसिकली कि यदि रिएक्शन है two A plus B gives three C, तो पर मोल ऑफ रिएक्शन का मतलब हुआ पर 2 mole of A, पर 1 mole of B and पर 3 मोल ऑफ सी। हम जो डेल्टा एच बतला रहे हैं वह ए के 2 मोल, बी के 1 मोल और सी के 3 मोल के लिए बतला रहे हैं। That delta R H will be called delta R H kilo calorie या kilo joule per mole of reaction. Now delta R H निकालने के 3-4 सिंप्लीफाइड फार्मूलाज मैंने लिख दिए हैं। एक तो आप total enthalpy of product minus reactant लिख ही सकते हैं। यदि सारे कंपोनेंट के इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हैं तो total enthalpy of formation product का माइनस रिएक्टेंट का लिखेंगे। लेकिन यदि सबका कंबशन का इंथैल्पी दिया रहे या बॉन्ड इंथैल्पी दिया रहे तो उस केस में रिएक्टेंट का टोटल इंथैल्पी माइनस प्रोडक्ट का लिखा जाता है। ध्यान रखना है, फॉर्मेशन वालों में प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट लिखना है, लेकिन कंबशन वाले में या बॉन्ड इंथैल्पी में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट लिखना है। एक्चुअली इनके क्वेश्चंस में खास करके यदि ऑप्शन वाले क्वेश्चन होते हैं तो कहीं आंसर प्लस फोर्टी किलो जूल होगा तो माइनस फोर्टी किलो जूल भी अक्सर ऑप्शन में रहता है। वह इसीलिए रहता है कि गलतियां यदि होंगी तो फार्मूला के प्रॉपर प्लेसमेंट में होगी। तो फिर से रिवाइज करा दूं, फॉर्मेशन वाले में प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, लेकिन कंबशन या बॉन्ड इंथैल्पी में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट लिखना है। और इनके क्वेश्चंस एकदम डायरेक्ट इनके एप्लीकेशन पर होते हैं। जैसे लास्ट ईयर का एक क्वेश्चन देखिए, इसमें calcium oxide and aluminium oxide का इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया हुआ है। वेल नोन है कि जब भी कोई एलिमेंट अपने रेफरेंस एलिमेंटल स्टेट में रहे तो उसका इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो होता है। और आपसे इस रिएक्शन का इंथैल्पी पूछा गया।
अब यदि हम सीधे सीधे फार्मूला अप्लाई कर दें, फॉर्मेशन दिया हुआ है तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट लिखना है, सारे वैल्यूज प्लस माइनस करेंगे। रिएक्टेंट में जो जो एलिमेंटल फॉर्म में है उनके लिए, एल्युमिनियम के लिए भी जीरो, प्रोडक्ट में कैल्शियम है उसके लिए भी जीरो, डेल्टा आर एच कैलकुलेट हो गया। एक और क्वेश्चन देखें, लास्ट ईयर का ये क्वेश्चन है जिसमें सबके बॉन्ड इंथैल्पी दिए हुए थे। अब जब बॉन्ड इंथैल्पी दिए हुए हैं तो फार्मूला कौन सा लगाएंगे, फार्मूला कौन सा लगाएंगे? तो फॉर्मेशन वाले में product minus reactant, but bond enthalpy में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट। और इनमें ध्यान रखना है मोलेक्यूल्स, स्पेसीज जो भी रिएक्शन में इन्वॉल्व्ड हैं, बाप दादा कुछ भी चिल्लाए, सॉल्व करने का एकदम सिंपलेस्ट तरीका है कि आप पहले रिएक्टेंट में जितने भी बॉन्ड्स हैं उनको तोड़ दें, प्रोडक्ट में जितने भी बॉन्ड हैं उनको बना दें। जैसे ईथेन, वेल नोन है कि ईथेन में कार्बन हाइड्रोजन के सिक्स बॉन्ड होंगे और कार्बन कार्बन का एक सिंगल बॉन्ड होगा। तो कार्बन कार्बन का एक सिंगल बॉन्ड, कार्बन हाइड्रोजन के सिक्स बॉन्ड। जब इथीन बनाएंगे तो इथीन का मतलब क्या हो गया, कार्बन हाइड्रोजन के फोर बॉन्ड्स बनेंगे और कार्बन कार्बन का एक डबल बॉन्ड बनेगा। तो कार्बन कार्बन एक डबल बॉन्ड, फोर सी एच बॉन्ड, और एच टू के लिए तो एच एच का एक बॉन्ड आएगा ही। सबके वैल्यू प्लस माइनस करेंगे, we will get the answer. एकदम सिंपल क्वेश्चन है। माने इन छोटी चीज़ों पर ध्यान रखें, सही फार्मूला अप्लाई करना, तो ऐसे क्वेश्चन आप बहुत ही कम समय में एकदम परफेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। अब हम लोग डिफाइन करें एक्सपेरिमेंटल मेजरमेंट। वेल नोन है, सबको आइडिया होगा कि पिछले कुछ सालों से एक्सपेरिमेंटल टेक्निक पर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। एक्सपेरिमेंटल मेजरमेंट में ध्यान रखना है, यदि आपने कांस्टेंट प्रेशर कैलोरीमीटर से मेजरमेंट किया तब डेल्टा आर एच बतलाएगा। कांस्टेंट वॉल्यूम कैलोरीमीटर, जिसको हम बम कैलोरीमीटर भी कहते हैं, वह डेल्टा आर यू बतलाएगा। और इसको कैलकुलेट करने का एकदम सिंपलेस्ट तरीका है, टेम्परेचर चेंज दिया रहेगा और हीट इक्वल टू हो जाता है सी इंटू डेल्टा टी, तो उस पर कैलकुलेट कर लेते हैं। इन दोनों में आपस में रिलेशन, यह रिलेशन याद रखना है, यूनिवर्सली करेक्ट है, हमेशा सही है। यदि कांस्टेंट प्रेशर पर प्रोसेस हो रहा है तो डेल्टा पी वी को हम लोग लिख सकते हैं कितना, पी डेल्टा भी। और यदि सारे के सारे कंपोनेंट या कुछ कंपोनेंट भी रिएक्शन में गैसियस हों तो उन केस में हम पी डेल्टा भी के बदले डेल्टा एन जी आर टी भी लिख सकते हैं। वेल नोन है कि गैस की तुलना में सॉलिड या लिक्विड का वॉल्यूम हम इग्नोर करते हैं, इसलिए सिर्फ गैसियस मोल का कंपोनेंट लिया। बट यदि किसी क्वेश्चन में सॉलिड लिक्विड हो और उसका वॉल्यूम स्पेसिफाइड हो तो it is always safe to use P delta V.
जैसे लास्ट ईयर का ही एक क्वेश्चन हम लोग ले लें, डेल्टा यू ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बॉम्ब कैलोरीमीटर से हमने डेल्टा यू इतना मेजर कर लिया, अब आप इस रिएक्शन का डेल्टा एच बतलाइए। डायरेक्ट एप्लीकेशन है फार्मूला का, delta H delta U plus delta N G R T, और इसमें जब डेल्टा एन जी आर टी हम लोग लिखेंगे तो देखिए गैस का वन मोल, गैस का वन मोल, लेकिन लिक्विड का मोल काउंट नहीं करेंगे। सिमिलरली प्रोडक्ट में गैस का थ्री बाई टू मोल, लेकिन सॉलिड का मोल काउंट नहीं करेंगे। और यूनिट का ध्यान रखेंगे, यूनिट का हमेशा ध्यान रखेंगे। स्पष्ट है कि यह वैल्यू जो दिया हुआ है वह है किलो जूल में, बट आर का वैल्यू दिया हुआ है जूल में, तो इसको किलो जूल में कन्वर्ट करना ही करना है। अक्सर यह छूटता है और इसके चलते कोई ना कोई गलती होती है, इसलिए यूनिट का ध्यान रखना है कि यदि किलो जूल है तो आर का वैल्यू भी किलो जूल में ही लेना है। Now enthalpy of neutralisation, enthalpy of neutralisation NCERT में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ अब नहीं है, लेकिन सिंस यह बॉर्न हैबर साइकिल टाइप का ही क्वेश्चन होता है, इंथाल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन से रिलेटेड लास्ट ईयर में क्वेश्चन दिया गया था और इसमें बाकायदा लिख दिया गया था कि H plus O H minus से वाटर बनने का डेल्टा H कितना है। क्वेश्चन सिंपल है कि सल्फ्यूरिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड का हमने रिएक्शन करा दिया, टेम्परेचर कितना बढ़ा यह आपको कैलकुलेट करना है। अब इस क्वेश्चन में ध्यान रखना है, एसिड और बेस दोनों के मोल मालूम है, तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन है। दोनों के हमने H प्लस और OH माइनस के मोल निकाल लिए, लिमिटिंग रिएजेंट है OH माइनस, तो यदि पॉइंट जीरो सिक्स मोल ही OH माइनस न्यूट्रलाइज होगा तो हीट जो रिलीज होगा वह 57.1 किलो जूल वन मोल के लिए, तो पॉइंट जीरो सिक्स के लिए मल्टीप्लाइड बाई पॉइंट जीरो सिक्स कर देंगे। हमने कन्वर्ट कर दिया है किलो जूल को जूल में। Q M S delta T सबको आइडिया है ही है। मास ऑफ सॉल्यूशन कैसे निकलेगा, तो दोनों सॉल्यूशन के वॉल्यूम मालूम है, क्वेश्चन में डेंसिटी दिया हुआ है, तो एम एस डेल्टा टी से हमने डेल्टा टी कैलकुलेट कर लिया। क्लियर है स्टूडेंट्स? अब हम लोग एक और देखें बॉर्न हैबर साइकिल पर बेस्ड क्वेश्चन। यह भी हेस लॉ का ही अप्लीकेशन है। डिफरेंट टाइप ऑफ इंथाल्पीज जो कि प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं, आयनिक बॉन्ड फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हैं, वे दिए गए हैं और पूछा गया है कि लैटिस इंथाल्पी का मैग्नीट्यूड निकालिए। अब जितने भी प्रोसेस दिए गए हैं मैंने सबसे पहले सारे प्रोसेस को रिएक्शन के टर्म में लिख दिया और स्पष्ट है कि इन सारे प्रोसेस को यदि हम सुटेबली ऐड कर लें, क्लोरीन वाले में हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यदि सबको ऐड कर लें तो we will get the delta H. तो जस्ट हमें सारे रिलेशंस को ऐड कर देना है, सिर्फ बॉन्ड इंथैल्पी वाले में टू से डिवाइड करना है और सारा डेल्टा एच ऐड करेंगे, लैटिस इंथैल्पी कैलकुलेट हो जाएगा। क्लियर है? अब हम लोग एक और चर्चा करें किरचॉफ्स इक्वेशन। जिस तरह से JEE Main सब क्वेश्चंस पूछ रहा है, हो सकता है इस पर भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए। लास्ट ईयर वगैरह में कोई क्वेश्चन थे नहीं इस पर, लेकिन यदि क्वेश्चन आ जाए तो यह बेसिकली डेल्टा आर एच या डेल्टा आर यू का टेम्परेचर डिपेंडेंसी बतलाता है। एकदम सिंपल सा इक्वेशन है कि डेल्टा एच का difference divided by temperature difference delta of CP होता है रिएक्शन का। Delta CP reaction means total product का CP values minus total reactant का सीपी वैल्यूज। और यदि इंटरनल एनर्जी चेंज पूछा तब भी हम कैलकुलेट कर लेंगे, वहाँ सीपी के बदले सीवी का वैल्यू आ जाएगा। Thank you friends video watch करने के लिए। All the best for your coming examination.